Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, आठवां वेतन आयोग के गठन को मोदी सरकार ने दी हरी झंडी। दोस्तों, 35 से 40 प्रतिशत तक वेतन में होगी बढ़ोतरी। देश भर के डेढ़ करोड़ सरकारी कर्मचारियों को लाभ होगा। दोस्तों, बड़ी खबरें सामने निकल कर के आ रही है। दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हैं शिव गोपाल मिश्रा जो कि सचिव हैं राष्ट्रीय परिषद कर्मचारी पक्ष, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए संयुक्त सलाहकार, और 3 जून 2024 यहाँ पे कैबिनेट सचिव भारत सरकार और अध्यक्ष परिषद जैसी कैबिनेट सचिवालय राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली। यहाँ पे देखिए स्पष्ट यहाँ पे है दोस्तों विषय केंद्र सरकार के कर्मचारियों के वेतन भत्ता पेंशन और अन्य लाभ को संशोधित करने के लिए आठवें केंद्रीय वेतन आयोग का तत्काल गठन करने के संबंध में है। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे विषय है। अब इसी के संबंध में है कि वेतन पेंशन और अन्य लाभों को संशोधित करने के लिए आठवें केंद्रीय वेतन आयोग का तत्काल गठन करने के लिए दोस्तों आदरणीय सातवें केंद्रीय वेतन आयोग की सिफारिशें सरकार द्वारा 14 जनवरी 2018 से लागू की गई। 1 जनवरी 2016। हालांकि कर्मचारी पक्ष ने सातवीं सीपीसी और उसके बाद भारत सरकार से न्यूनतम वेतन को संशोधित कर 1 जनवरी 2016 को छब्बीस हज़ार प्रति माह की गणना आईएलसी मानदंडों और डॉक्टर अक्रोयड फार्मूला आदि के विभिन्न घटकों के आधार पर की गई है। हमने सातवीं सीपीसी से पहले यह भी प्रस्तुत किया है कि राष्ट्रीय परिषद के कर्मचारी पक्ष द्वारा प्रस्तावित न्यूनतम वेतन अभी भी निचले स्तर पर है। दुर्भाग्य से हमारे सभी तर्कों को सातवीं सीपीसी ने बिना किसी आधार के खारिज कर दिया और रुपये की सिफारिश की। अठारह हज़ार न्यूनतम वेतन के रूप में दिनांक 1 जनवरी 2017 से और 1 जनवरी 2016, जबकि स्टाफ पक्ष ने मांग की कि फिटमेंट फैक्टर 3.68 परसेंट होना चाहिए और सातवीं सीपीसी ने केवल 2.57 परसेंट की सिफारिश की, जिस पर सरकार ने स्टाफ पक्ष के साथ कोई बातचीत किए बिना सीधे सहमति व्यक्त की, जो आमतौर पर होती है। सातवीं सीपीसी के प्रतिकूल सिफारिशों और कर्मचारी पक्ष के साथ कोई चर्चा किए बिना और कर्मचारी पक्ष द्वारा दिए गए प्रस्तावों पर विचार किए बिना सरकार द्वारा इसे स्वीकार करने से व्यथित होकर राष्ट्रीय परिषद जेसीएम के घटक संगठनों ने हड़ताल की। न्यूनतम वेतन और फिटमेंट फैक्टर में संशोधन की मांग पर सरकार को नोटिस। सरकार ने कर्मचारी पक्ष के साथ बातचीत के लिए की अध्यक्षता में मंत्रियों की एक समिति गठित की। राजनाथ सिंह गृह मंत्री, स्वर्गीय अरुण जेटली तत्कालीन वित्त मंत्री थे, श्री सुरेश प्रभु तत्कालीन रेल मंत्री, मनोज सिन्हा तत्कालीन रेल राज्य मंत्री। चर्चा के बाद सरकार इस पर बात पर सहमत हुई कि कर्मचारी पक्ष की मांगों को पूरा करने के लिए उनके साथ आगे चर्चा की जाएगी। एक सौहार्दपूर्ण समझौता मंत्रियों की समिति द्वारा दिए गए आश्वासन के आधार पर अनिश्चितकालीन। दोस्तों, अब देखिए अब यहाँ पे ये मंजूरी दी जा रही है गठन को लेकर के। तो आठवां वेतन आयोग के गठन की मोदी सरकार ने हरी झंडी दी है। पैंतीस से चालीस प्रतिशत तक वेतन में बढ़ोतरी होगी और देश भर के 1.5 करोड़ सरकारी कर्मचारियों को लाभ होगा दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिए, देश भर में लागू आठवां वेतन आयोग, केंद्र सरकार ने आठवां वेतन आयोग की गठन की मंजूरी दे दी है। पैंतीस से चालीस प्रतिशत तक वेतन में हो जाएगी बढ़ोतरी और एक जनवरी 2026 से देश में हो जाएगी आठवां वेतन आयोग की सिफारिश। देश भर में लागू होगी आठवां वेतन आयोग। केंद्र सरकार ने आठवां वेतन आयोग के गठन के लिए पत्र जारी कर दिया, जो अभी आप देखें दोस्तों। अब उसके बाद बिहार के जो शिक्षक है दोस्तों, उनका वेतन कितना हो जाएगा? बिहार के नियोजित शिक्षकों का वेतन चालीस हज़ार से बढ़कर के साठ हज़ार हो जाएगा, जबकि जो विशिष्ट शिक्षक जो अभी बनेंगे दोस्तों, उनका वेतन पचास हज़ार से बढ़कर के अस्सी हज़ार तक, और बीपीएससी शिक्षकों का जिनका वेतन पैंतालीस हज़ार है, वो बढ़कर के सत्तर हज़ार तक हो जाएगा दोस्तों। ये वेतन पैंतीस से चालीस प्रतिशत तक बढ़ोतरी के आधार पर होगा, मतलब जितने भी हैं सबों का वेतन में पैंतीस से चालीस फीसदी तक की बढ़ोतरी होगी दोस्तों। लोकसभा में एनडीए की हार की वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में आठवां वेतन लागू करने पर अपनी सहमति जता दी है। केंद्र सरकार के क्रियाकलाप से देश भर के मध्यम और काफ़ी नाराज दिख रहे हैं और जिसका खामियाजा एनडीए सरकार को आठवीं लोकसभा चुनाव में देखने को मिला है दोस्तों। मध्यम वर्ग की इसी नाराजगी को दूर करने के उद्देश्य से मोदी सरकार ने आठवीं वेतन आयोग के गठन की मंजूरी दे दी है। बहुत जल्द आठवीं वेतन आयोग को गठन कर दिया जाएगा दोस्तों। आपको बता दें कि मोदी सरकार ने 2022 में घोषणा की थी दोस्तों कि सातवें वेतन आयोग के बाद अब आठवां वेतन आयोग देश में लागू नहीं होगा। साफ साफ कहा गया था 2022 में कि अब आठवां वेतन लागू नहीं होगा, बल्कि महंगाई भत्ता 50 प्रतिशत हो जाने की स्थिति में मूल वेतन में ही महंगाई भत्ता को जोड़कर फिर से मूल वेतन तैयार किया जाएगा। लेकिन केंद्र सरकार के फैसले से मध्यम वर्ग के लोग काफ़ी नाराज़ थे। अब कहा जा रहा है कि आठवें वेतन आयोग में लगभग 25 से 30 प्रतिशत तक वेतन की बढ़ोतरी हो जाएगी। सातवां वेतन आयोग का कार्यकाल पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस दिसंबर तक समाप्त हो रहा है। जनवरी 2026 से आठवां वेतन आयोग लागू हो जाएगी और हर 10 साल पर वेतन आयोग का गठन किया जाता है। वेतन आयोग के गठन का उद्देश्य है हर 10 साल में महंगाई में बढ़ोतरी को देखते हुए कर्मचारियों के वेतन और महंगाई में सामंजस्य स्थापित करने के मकसद से वेतन आयोग का गठन कर वेतन में बढ़ोतरी की सिफारिश की जाती है और इस इस तरह से वेतन का निर्धारण किया जाता है। तो दोस्तों ये देख लीजिए, ये बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है और ये जो लेटर वगैरह आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो ये अब कंफर्म हो गया है सरकार की तरफ से कि वो आठवें वेतन आयोग का जल्द से जल्द गठन करेगी। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें। धन्यवाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।